दोस्तों नमश्कार आज हम हातेली के बिलुकुल मद्धे में राउ परवत पर बनने वाले तिर्बुच के बारे में कुछ ब्रहंतियों को दूर करने का एक स्था प्रियास करेंगे हातेली के मद्धे में राउ परवत अगर यह सम्तल है और यहां पर मस्तिष रेखा भागे रेखा और बुद्ध रेखा के सायोग से एक तिर्बुच बन गया इसको बोलते है धन तिर्बुच धन की कोटरी इसके विशे में कई ब्रहंतियां कई विद्वान मानते हैं कि यह धन नहीं देता बस जातक को मनी मेनेजमेंट इसके रची देता है और कईयों का मानना है कि नहीं धन तिर्बुच है तो धन अवश्य देगा इनी दो मतो के बारे में जो ब्रहंतियां है उन्हीं को दूर करने कोश्च करते हैं देखिए राहु परवत संतल राहु देता है अचानक इंट्रिजेश भी देता है कंसेंट्रेशन भी देता है तो यहां पर अगर तिर्बुच बना तिर्बुच अपने आप में धन का चिन होता है मंगल का चिन हो भरता है तो जात्तक की जिन्दगी में धन की संभावनाए बनी रहती हैं क्योंकि इस धन को ठ्रिक निर्वान में जो धन आता है उसमें भाग्य का बहुत बड़ा योगदान रहता है भाग्य से मिलावा धन मस्तिश्रिखा मस्तिश्रिखा को पुराने शास्त्रों में धन रेखा भी कहा गया है जा तक धन कमाने के जितने ही प्रयाज करता है उसमें मस्तिश्क की महत्पुर्ण भुमिका होती है तो आपकी मस्तिश्रिखा धन रेखा ये भी इस धन तिर्वुझ के निर्मान में महत्पूर्ट मुमिकादा करती है कोई अद्बूद आइडिया आना उसका इप्लिमेंटेशन होना आगे चलिए बुद्रेखा बुद्रेखा जातक को कुशागर बुद्धी देती है लेकिन हित परधान बुद्धी लाप की संभावना को सुगने वाले चतुराई भरी बुद्धी ऐसा जातक अपनी क्लेवर्टी से धन कमाता है वैपार में हो या नुक्री में हो किसी फिल्ड में हो धन कमाएगा लेकिन केवल समझदारी से नहीं समझदारी के अंदर थोड़ी चला की भी अगर ऐसा है तो धन तिर्भुज पैसा देता है क्योंकि कहा जाता है कि धन तिर्भुज धन नहीं देता धन का संचे करवाता है लेकिन मेरा मत बिलकुल भिन धन का संचे तबी संभव जब धन हो धन होगा ही नहीं तो सजित कैसे होगा तो मेरे मत से धन तिर्भुज का होना अपने आप में बहुत पॉजिटिव धन लाब की संभावना के द्वार खोलता है जातक की जिन्दगी में धन भी आता है धन का संचे भी होता है और जातक की इस धन को लेकर समझ भी अच्छी होती है कि कहां पैसा खर्च किया जाए ताकि लाब हो लेकिन कई बार हाते लेके मद्दे में धन की कोठरी धन तर्बुज बना होता है फिर भी जातक के पास धन बिल्कुल नहीं होता जातक धन का सज्चे कसे करेगा ये कब होता है यदि आपकी भाग गे रिखा पर पैस्टिस के बाद कुछ दोश उबराए मान लिजे कट लग गया तो अब लगबग पैंतलिस के आसपास जातक को बहुत बड़ा घाटा होगा परबल संभावना जातक के जातक को बड़ी धनहानी हो सकती है अब धंतिर्बुझ कुछ नहीं कर सकता अब धंतिर्बुझ के पास पैसा नहीं आएगा तो पैसा बच भी नहीं पाएगा ऐसे ही मस्थिश्क रेखा पर मान लीजे दो शुर्ट पन हो गया पैस के आसपास मान लो यव बन गया जितने समय तक ये मस्थिश्क पर यव बना हुआ है उस काल अवदी में उतनी अवदी के दोरान जा तक मान सिक रूप से बहुत परेशान रहेगा जा तक को जबरस्त आरती खानी हो जखती है ऐसे में ना धरनागमन होगा ना बचत हो पाएगी ऐसे ही अगर बुद्ध रेखा पर पैतिस के बाद कोई दोश उभर आए मान लेजिए यहां भी दीब बन गया जिस काल अवदी में दीब बना हुआ है उस काल अवदी में जातक की कुशागर बुद्धी जातक की चला की धरी रह जाती है जातक को बड़ी आरती खानी होती है धनहानी ऐसी उस्था में जातक के पाद धन तिर बुद्ध तो होता है धन आगमन नहीं होता धन आगमन नहीं होता तो जातक धन बचा नहीं पाता लेकिन मैं फिर जोड़ दे रहा हूँ कि राओ परवत पर अगर तिर बुद्ध बना मंगल का निशान धन अवश्चे देता है अच्छा लग देता है तो ये धन तिर बुज आज ना दे रहा हो क्योंकि भागेरे का मस्ट श्रिका या बुद्रे का पर दोश है लेकिन जैसे ही ये दोश कई अवधी समापत होगी रेखा इसपस्ट होगी जातक के जीवन में धन आगमन भी होगा और फिर धन संचे भी होगा और ऐसे जातक में अपने आप ही धन के बारे में समिजदारी आही जाती है तो एक छुटा सा प्रियास इसे भांती को दूर करने का की धन तिर बुज दन नहीं देता तो आज आपको एक नया विशे श्टत है कि धन तिर बुज वरतमान में ना दे रहा हो लेकिन भविशे में संभावना है कि आपके पास पैसा आएगा भी और आप पैसा बचाने में काम्याब हो भी जाएंगे वीडियो देखने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया